लोकसभा चुनाव में अब महज कुछ ही महीने बाकी रह गए हैं। ऐसे में सभी राजनीतिक पार्टियों ने चुनाव की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। वहीं कांग्रेस नेता राहुल गांधी की bharatjodonyayyatra इस वक्त यूपी में है और ऐसे में कांग्रेस की तरफ से बयानबाजी तो तेज है ही, लेकिन इसी बीच बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो mayawati को मनाने की कोशिशें भी जारी हैं। हाल ही में कांग्रेस के उत्तर प्रदेश से प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा कि बहुजन समाज पार्टी के लिए विपक्षी गठबंधन इंडिया के दरवाजे खुले हुए हैं और अब mayawati को तय करना है कि वह आगामी लोकसभा चुनाव भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ एकजुट होकर लड़ना चाहती हैं या फिर अकेले अपने दम पर। लेकिन mayawati पहले ही ऐलान कर चुकी हैं कि वह लोकसभा चुनाव अकेले ही लड़ेंगी। इसी बीच mayawati ने एक बार फिर से सोशल मीडिया के जरिए अपनी बात रखी है। mayawati ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट साझा किया है। एक्स पर उन्होंने लिखा है, आगामी लोकसभा आम चुनाव बीएसपी द्वारा किसी भी पार्टी से गठबंधन नहीं करने की बार-बार स्पष्ट घोषणा के बावजूद आए दिन गठबंधन संबंधी अफवाहें फैलाना यह साबित करता है कि बीएसपी के बिना कुछ पार्टियों की यहां सही से दाल गलने वाली नहीं है, जबकि बहुजन समाज पार्टी को अपने लोगों का हित सर्वोपरि है। mayawati ने ये साफ कह दिया है सोशल मीडिया के जरिए। उन्होंने एक पोस्ट में अपनी बातें ये साफ तौर पर कह दी हैं। अब ऐसे में देखा जाए अविनाश पांडे जो साफ तौर पर कहते हुए नजर आए हैं कि अब mayawati पर सब कुछ निर्भर करता है कि वह गठबंधन करेंगी या फिर नहीं। लेकिन mayawati ने एक बार फिर से सोशल मीडिया के जरिए जाहिर कर दिया है कि वह इंडिया गठबंधन के साथ जुड़ना पसंद नहीं करेंगे। लेकिन देखते हैं आने वाले वक्त में क्या वाकई में mayawati को इस गठबंधन में शामिल करा पाएंगे कांग्रेस आला कमान या फिर नहीं, क्योंकि दलित वोट बैंक को साधना चाहती है कांग्रेस। ऐसे में दलित वोट बैंक को साधने के लिए क्या mayawati यहां पर इंडिया गठबंधन की तरफ रुख करेंगी, क्योंकि, अ, दलित वोट बैंक को वह लंबे वक्त से साध रही हैं। देखते हैं कि mayawati अपना प्लान बदलती हैं या नहीं। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। तब तक के लिए आप देखते रहिए next9news।